देखें कोश्चन्स इस बार काफी तेड़े मेड़े उपर नीचे दिये हैं काफी गलतियां हैं विद साक्ष मैं सारी चीज़े आप लोगो दूँगा आप लोग इसे बोलूगा भी कि उनको जो है आप लोग पोस्ट करिएगा आयोकता मैंने हमेशा बताया पांस कोश्चन् नहीं करता हूं मैं तो यहां पर सारी चीज़े निकाल कर जो बिल्कुल एकुरेट के एकुरेसी के पास जाने मैं कोश्च करूंगा और फिर मैं आड़ नौबे तक आपको विद प्रूफ जो बिल्कुल क्लियर हैं वह भी आंसकीज बताऊंगा और जिसमें डाउट है वह पक्का है कि कोश्चन गलत है वह वाली भी बताऊंगा और उनके सोर्सेज में दूंगा और जैसा आपको पहले भी कह चुका हूँ फिर से कह रहा हूँ किसी का कॉपी राइट नहीं है NCRT पे और NCRT से ही maximum कोश्चन आए है ठीक है न यह तो वैसे ही बात हो जाएगी कि जो हैंपलों तो वैसे नहीं होता है सबसे बढ़र ओमें के सोर्सेज को ऑफिश सोर्सें जो वैंने वैसे बताए है आप लोग को वह बता हूंग मरां यह जो मैंने था थैयार किने दिए है अने अा जो जो ऐसे कोश्चन है जो बहुती फैक्चुल थे बहुती टॉफ थे उनके चक्कर में दस और बुक पढ़ने के ज़रूरत नहीं है यह क्यों नहीं समझते हो आप और उनको करने की विजरूरत नहीं मैं यह भी आपको बताऊंगा देड़ सब कोश्चन में से जो अती फैक्च लेकिन उत्तर पढ़ने के सब्सक्राइब नहीं है तो तो इसमें कोई जहाए टेंशन लेने के जड़त नहीं है मैं आपको यह बताऊंगा कि जैसे मैं पहले गया था कि 135 तो मैक्सिमा में बहुत ज्यादा इजी पेपर है तब भी तब भी मैं कहता हूं कि 15 कोश्चन छोड़ दो यह चीची टाइप के कोश्चन जो है तब भी चोड़ने होते हैं और इस टाइप को अगर आया तो मैं आप स इस बार जो है गलत होंगे मुझे तो लगता है पेपर ही दुबारा अच्छी मैं सच बताऊं तो आपको इतना जो है ज्यादा गलतियां मतलब यह तो ऐसा लग रहा जैसे जो है कि वहलों क्या ही नोंने सोच के बनाया पेपर या फिर कुछ सोचा ही नहीं आउट सोर्स कर कर दिया पूरा जैसे लोग जो है ना आउट सोर्स कर रहे हैं तो वैसे ही कर दिया नोंने कुछ तो यह कुछ चीजे हैं और अभी इस इस वाले मलों एक्जाम में भी मैं कहा रहा हूं अगर आपने most relevant sources जो मैंने आपको हमेशा कहा है NCRT ठीक गौर्वर्मेंट की websites आइट्स पी आइबी ठीक्स नाम बाकि जो है वह तो दूंगा दूंगा तो के अप पर कहीं से भी कुछ करने की जो नहीं है ठीक आप जैसे सब्सक्राइब करना होता है ना कि वहां मैं जाना होता है तो इसमें अगर ऐसा कोशन है बिल्कुली सबके लिए छीची है तो वह भी आप छोड़ दो उसे कोई टेंचन नहीं है ठीक जो गलत है वो तो सभी लिए गलत हो जाएंगे अभी जो दस-फंदा कोश्चन तो इसमें सब्सक्राइब करने वाले तो यह कुछ बाते हैं और यह मैं इसलिए बता चाहिए था कि आप लोग लगए कि बहुत टाइम लग रहा है इदा उदा उड़ना भागना नहीं अपना आएगा अनलेसिस मैं बिल्कुल एकुरेट मैं यह नहीं बताऊंगा कि आंसर कीस क्या है ठीक वो नहीं यह यह इस टाइप का नहीं करता हूं कॉलिटी होनी चाहिए ठीक है क्या है कि मैं आपको यह बताऊंगा कि आंसर कीस बताऊंगा ठीक है बिल्कुल आंसर कीस के अलावा कौन सी जगह से कोशन पूछा गया है ठीक मालब ओवरल टॉपिक सब्जेक्ट और उस ठीक कहां पे इनने गलतियां कि ऐसा भी है कहीं कहीं जगे पर की elimination तो हो गया है ठीक आंसर भी निकल गया है लेकिए उसमें जो option दिये हैं वह उन्होंने गलत दिये हैं जैसे कि नन्ना देवी आलावना का जहाना दिया जिसमें जो पन दिया तो अपने option भी गलत दिया है म सब्सक्राइब निकल जा रहा हूं तो भाइब भी बताऊंगा उसके लाबा कहां से पढ़ना चाहिए क्या स्टाइजी होने चाहिए कौन कौन से टॉपिक से सब्जेक्ट से कितने कितने कोशन आए यह सारी चीजे पूरा इनलिसिस होगा तो जो लोग इस बार दिए वो भी इसको देखें और में तो रखता है कोशन इतने ज्यादा गलत भाई साब इसको दुबारा ही होना चाहिए पुपरों पक्का दुबारा होना चाहिए इसले नहीं कहा रहा हूं कि यह जो है मेरे पेड सतर परसंट तक अपने जो है दूंगा इस बार भी ऐसे कोशन पेपर में भी फिर भी इतने ज्यादा कोशन गलत करना आयोग तो मतलब एक सबसे वड़े स्टेट के आयोग का यह चीज नहीं थी वक्ति है और यह सारी चीज़े मैं दूगा आपको आठ नौ बजे तक मैक्सिम कोशिश करूंगा दे दू लेकिन दूंगा तभी जब कंप्लीट हो कोई जल्दिवाजी नहीं यहां पर कोई रेस में बदलब नहीं क्योंकि क्योंकि वालिटी मैटर्स मोर दन क्वांटिटी जैन